कि कैसे China Germany को ठग रहा है। भारत ने Germany को एक मित्र होने के नाते चेताया है, चेतावनी दी है। इंडस्ट्री मिनिस्टर पीयूष गोयल जी हैं, दूसरी तरफ German vice chancellor Robert Habeck हैं, और India ने साफ साफ कह दिया कि आपके सामान को हम लेना बंद कर देंगे क्योंकि China हमारे सेल्स को ब्लॉक कर रहा है, उन इंपॉर्टेंट सामग्रियों को आने नहीं दे रहा। इनको जब पीयूष गोयल जी ने कहा कि आपके यहाँ की एक कंपनी है हेरिंगनेस्ट, ये टनल बोरिंग मशीन बनाती है और ये टनल बोरिंग मशीन China में बनती है और हम चाहते हैं ये टनल बोरिंग मशीन China से भारत आए, यानी कि China एक्सपोर्ट करे, हम इंपोर्ट करें, लेकिन China ये होने नहीं दे रहा। उसके बाद उन्होंने अगर आप देखें तो ये सब कहा। यहाँ पे हैबेक अगर आप देखें तो स्टार्टिंग में उनको मालूम ही नहीं हेरिंगनेस्ट नाम की कोई कंपनी भी है। दोस्तों ये भारत आए हुए हैं दौरे पे और हेरिंगनेस्ट वो कंपनी है जिसका मैन्युफैक्चरिंग सेंटर भारत में चेन्नई में भी मौजूद है, तमिलनाडु में कहीं मौजूद है, चेन्नई के ही पास में। उनको इस कंपनी का भी नाम नहीं मालूम है। ये वर्ल्ड लीडर है, one of the world leaders है टनल बोरिंग मशीन में, ओरिजिनल पायनियर्स में से एक है टनल बोरिंग मशीन में। इनको कुछ हवा नहीं है। पहले तो ये शॉक्ड होते हैं, कहते हैं किस कंपनी की बात हो रही है। उसके बाद हैबेक दोस्तों आराम से बैठे हुए थे, फिर पीयूष गोयल जी यहाँ पे खड़े हैं, आप देख सकते हैं। और उसके बाद पीयूष गोयल जी ने कहा we should stop buying German equipment now, हमें जर्मन सामान लेना बंद कर देना चाहिए। ये सुनते ही हैबेक आप देखिए कैसे बॉडी लैंग्वेज बदला, तुरंत खड़े हो गए और कहने लग गए थोड़ी देर सोचने के बाद I should listen to you. दोस्तों ये पूरा कॉन्वर्सेशन दिल्ली मेट्रो में हो रहा है, जब union commerce and industry minister Piyush Goyal ji और रॉबर्ट हैबेक आप देखें तो यशोभूमि कन्वेंशन सेंटर जा रहे थे। तो उसके बाद अगर आप देखें तो Germany एक सॉफ्ट पावर प्रोजेक्ट करता है कि देखो तुम्हारा दिल्ली मेट्रो हमने बनवाया, और ये बड़े ही प्राइड के साथ इन मेट्रोज में जाते भी हैं, जाए भी क्यों ना, सही बात है, इन्होंने सॉफ्ट लोन्स वगैरह भी इसके लिए दिया था। यहाँ तक सब कुछ अच्छा है, लेकिन आप देखें तो यहाँ पे पीयूष गोयल जी पूरा होमवर्क करके आए हैं और जर्मन मिनिस्टर उनको कुछ पता भी नहीं चल रहा क्या हो रहा है। दोस्तों ये कोई ऐसे वैसे मिनिस्टर नहीं है, Robert Habeck federal minister for economic affairs of Germany है। ऑलरेडी Germany को भारत ने कई बार कॉन्सुलेट के माध्यम से, अपने एम्बेसी के माध्यम से कहा भी होगा, लेकिन इनको बिना होमवर्क किए ये आए हैं। अगर आप देखें तो पीयूष गोयल जी ने कह दिया कि ये tunnel boring machines Bharat Germany से लेना छोड़ देगा क्योंकि China ब्लॉक कर रहा है, जिस वजह से हमारे वाइटल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स इंपैक्टेड हो रहे हैं। जिसके बाद ही वाज टेकन अबैक, सत्ते में आ गए, तुरंत खड़े होके हैं हैं करना शुरू कर दिया। उसके बाद बात को हंस के टालने का प्रयास किया, जैसे कि झेप छुपा रहे थे। यहाँ पे दोस्तों ये जो कंपनी आप देख रहे हैं हेरिंगनेस्ट, एक टनल बोरिंग मशीन बनाने वाली कंपनी है। दोस्तों ये जर्मन टेक्नोलॉजी है, लेकिन सप्लाई चेन्स इसके China में शिफ्ट हो गए, मैन्युफैक्चर China में होता है। अब दोस्तों अगर आप देखें तो हेरिंगनेस्ट भारत में भी मौजूद है, भारत में भी इनका तमिलनाडु के पास में सेंटर है, तमिलनाडु में सेंटर है, जहां पे इसने कई मेट्रो टनलिंग के लिए अगर आप देखें तो टनल बोरिंग मशीन्स प्रोवाइड किए हैं। दोस्तों कमाल की बात जानते हैं, ये जिस हम कंपनी की बात कर रहे हैं यहाँ पे हेरिंगनेस्ट, इसका पहला टनल बोरिंग मशीन China को इन्होंने दिया था 1997 में। China ने खूब प्रयत्न किया था, उसके बाद जाके ये टनल बोरिंग मशीन्स गया था China. पांच साल में China ने tunnel boring machine domestically produce करना स्टार्ट कर दिया। कहा जाता है China ने इन्हीं का इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स चुराए, इसको ओवर टाइम फाइन ट्यून किया और आज हेरिंगनेस्ट अगर आप देखें तो China में ही उसकी असेंबली लाइन भी मौजूद है। टनल बोरिंग मशीन्स China में ही बनते हैं, Germany में नहीं बनता है। और इसी हेरिंगनेस्ट को इन्हीं की टेक्नोलॉजी चुरा के चीनी कंपनी आज अगर आप देखें तो पछाड़ रही है।
Pakistan Live के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, भारत का रवैया कुछ ऐसा हो चुका है कि जिस मुल्क के China के साथ अच्छे ताल्लुकात हों, भारत उसे अपनी नाराज़गी का शिकार बनाने लगता है। हालिया दिनों में भारत ने Germany पर भी दबाव डालना शुरू कर दिया है कि वो China के साथ तआवुन को कम करे और भारत के साथ ताल्लुकात को तरजीह दे। भारतीय मीडिया और सियासतदान अब Germany को ये बावर करवा रहे हैं कि China Germany को सिर्फ ब्लैकमेल कर रहा है और धोखा दे रहा है। दूसरी जानिब भारत खुद China के साथ अपनी तिजारत बढ़ाता जा रहा है और सरहदी तनाज़ात को मुज़ाकरात के ज़रिए हल करने की बात करता है, मगर जब किसी और मुल्क के China के साथ अच्छे ताल्लुकात होते हैं तो भारत फ़ौरन उन्हें मशवरे देने लगता है। ये भारत के हसद का सबूत है कि वो China को अपने मद्दे मुकाबिल समझता है और हर मुमकिन कोशिश करता है कि कोई मुल्क China से दोस्ती न बढ़ाए। भारतीय मीडिया में तो इस बात पर बड़ी बहस हो रही है कि Germany को भारत का साथ देना चाहिए, ना कि China का। लेकिन हकीकत यह है कि China एक आलमी ताकत बन चुका है और दुनिया के बहुत से ममालिक उसके साथ तआवुन करना चाहते हैं। Germany के भी China के साथ तिजारती ताल्लुकात मजबूत हैं और Germany का अपना मुफाद भी China के साथ जुड़ा हुआ है। ये सब भारत के लिए बर्दाश्त करना मुश्किल हो चुका है। भारत को ये समझना चाहिए कि आलमी ताल्लुकात में हर मुल्क अपनी पोजीशन और मुफादात के मुताबिक फ़ैसले करता है और वो किसी भी दूसरे मुल्क की खुशनुदी के लिए अपनी मईशत और ताल्लुकात को ख़तरे में नहीं डाल सकता। इस हवाले से भारतीय मीडिया पे क्या चल रहा है, इस वीडियो में देखें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल Pakistan Live को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाली वीडियो अपडेट से आगाह रहें।
देख लीजिए, आज दस में, हर दस में सात टनल बोरिंग मशीन China की है। जी हाँ, China टनल बोरिंग मशीन में काफी आगे बढ़ चुका है बाकी सबसे। China Germany को ठग रहा है। मैंने कहा था ना स्टार्टिंग में ये शब्द, अब समझाता हूं क्यों। दो कारण है China क्यों सेल्स को ब्लॉक करता है। देखिए, पहला कारण क्या है, China चाहता है कि ये जर्मन टनल बोरिंग मशीन का द्वारा बनाया गया जो टनल बोरिंग मशीन है वो दुनिया में कहीं ना जाए, तो इसलिए सेल्स को ब्लॉक करता है ताकि मजबूरन दुनिया के सारे मैन्युफैक्चरिंग प्रोजेक्ट्स में चाइनीज टनल बोरिंग मशीन का ही इस्तेमाल हो, जो कि आप देख रहे हैं आज ये ग्लोबल लीडर बन चुका है इन्हीं की टेक्नोलॉजी चुरा के।
दूसरा कारण है दोस्तों, अगर आप देखें तो जब आप टनल बोरिंग मशीन्स को ब्लॉक करते हैं तो आप एसेंशियल बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को भी रोक देते हैं। भारत ने काफी तेजी से टनल बोरिंग मशीन्स का इस्तेमाल करके अलग-अलग आप देखें तो रोड्स, ब्रिजेस, रोड्स वगैरह हमारे बन रहे हैं, रेलवेज के लिए, गाड़ियों के लिए, बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है, जैसे सेला टनल अरुणाचल प्रदेश में, वैसे ही आप देखें जोजिला टनल लद्दाख में, रोड कम रेल टनल ब्रह्मपुत्र के नीचे से असम में बन रहा है। तो इस प्रकार से कई प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं और जब आप इसको बनाने के लिए एसेंशियल इक्विपमेंट है टनल बोरिंग मशीन वही ब्लॉक करते हैं तो सब कुछ रुक जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे China एक तीर से दो शिकार करता है। एक तरफ तो जो कि नॉन सेंसिटिव प्रोजेक्ट्स के लिए टनल बोरिंग मशीन होते हैं, जो कि नॉन बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे कि मेट्रोज वगैरह के लिए, उसके लिए वो पुश करता है कि made in China tunnel boring machine दिया जाए भारत को। जर्मन कंपनी के ऊपर उसका कंट्रोल है, असेंबली लाइन उसी के पास है, तो उसके सेल्स को ब्लॉक कर देता है, एक्सपोर्ट को ब्लॉक कर देता है, भारत तक आने नहीं देता है। मजबूरन हमें भी काफी प्रोजेक्ट्स में चाइनीज टनल बोरिंग मशीन का इस्तेमाल करना पड़ा है। दूसरा, जिन सेंसिटिव प्रोजेक्ट्स में हम चाइनीज टनल बोरिंग मशीन को नहीं आने देते हैं, उसमें भी जर्मन टनल बोरिंग मशीन को आने नहीं देता है, हमारा पूरा का पूरा प्रोजेक्ट ठप हो जाता है। दोस्तों यहां पे आप एक बात जानिए, अगर आप देखें तो आज भारत दुनिया का second largest tunnel boring machine का मार्केट है। भारत में तेजी से इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहे हैं, मेट्रो लाइंस बन रही है, रेलवेज, रोडवेज सब कुछ बन रहा है, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स हो रहा है, डैम्स बन रहे हैं, सब में टनल बोरिंग मशीन की बहुत बड़ी आवश्यकता होती है। लेकिन अगर आप पूरे भारत में देखें तो बहुत लिमिटेड सप्लायर्स हैं। हेरिंगनेस्ट जिसकी बात हो रही है, उसकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी चेन्नई में, तमिलनाडु में है। ये टनल बोरिंग मशीन भारत को सिंस 2002 प्रदान कर रहा है। सालाना 10 से 12 metro size tunnel boring machines Bharat में बन जाते हैं, लेकिन लिमिटेशन है मेट्रो साइज्ड, जरूरी नहीं है सब टनल का सेम साइज हो, डिपेंड करता है इंफ्रास्ट्रक्चर के रिक्वायरमेंट।